सबसे पहले आपने गूगल पे जाके सर्च करना है Pak Urdu installer. Pak Urdu installer search करेंगे तो पहले ही लिंक के ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ से आप लोगों ने सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे आपने एड्स भी आ रहे होंगे, एड्स पे क्लिक नहीं करना, जहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ वहाँ पे ही आपने क्लिक करना है। इधर से ही ये डाउनलोड होगा। अगर ऐड आए उसको क्लोज कर लें और यहाँ पे मीडिया फायर का एक लिंक होगा, media fire dot E X E, इस पर आपने क्लिक कर लेना एक दफ़ा और <clears throat> इसको डाउनलोडिंग पे लगा देना है। सो वंस ये अगर ऐड अगर कोई खुलता है तो उसको आपने क्लोज कर लेना है। ये आपके डाउनलोडिंग बार में अगर आप देखें तो इसकी प्रोग्रेस आपको नज़र आएगी। तो स्टूडेंट्स, इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप किसी भी अपनी एप्लीकेशन के अंदर उर्दू में लिख सकेंगे, चाहे वो वर्ड हो चाहे वो excel हो, कोई भी सॉफ्टवेयर हो, आप उर्दू में लिख सकेंगे। आपको कोई inpage करने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई और सॉफ्टवेयर करने की ज़रूरत नहीं है। सो डाउनलोड होने के बाद आप उस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपसे येस या नो पूछेगा, आपने येस पे क्लिक करना है, इसकी इंस्टॉलेशन को बिगिन कर देना है। नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएं, एग्रीमेंट पूछे तो येस कर देना है। येस करेंगे तो लास्ट पे रीस्टार्ट होगा आपका पीसी। रीस्टार्ट करने के बाद जब आप येस पे क्लिक करेंगे तो ये रीस्टार्ट कर देगा। <clears throat> वंस रीस्टार्ट होने के बाद आप देखेंगे तो आपकी जो ट्रे है नीचे टास्क बार में, वहां पे उर्दू का keyboard आ जाएगा। तो उसमें आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, इंग्लिश या उर्दू। सो, आप लोग अभी देखें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड अगर खोलें अगर, तो यहाँ पे आप इसको आसानी से यूज कर सकेंगे। जस्ट आपने क्या करना है, अपना keyboard स्विच करना है और उसको डॉक्यूमेंट के अंदर जाके आप उर्दू में टाइप कर सकते हैं। हाँ, एक चीज़ आपने लाजमी करनी है, क्योंकि उर्दू लेफ्ट साइड से राइट साइड से लिखी जाती है, तो आपने अपना उसको स्टाइल चेंज कर लेना और दूसरा आपने फॉन्ट चेंज कर लेना है। जमील नूरी फॉन्ट आपको मिलेगा, उसके ऊपर आपने क्लिक कर लेना है और उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप आ, लिखना शुरू कर देंगे और जैसे ही आप उसको लिखेंगे तो आप देखेंगे कि उर्दू में लिखा जा रहा है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे इम्पोर्टेंट है कि उर्दू में आपको कैसे पता चलेगा कि कैसे लिखा जा सकता है। अब ये फोनेटिक होते हैं, जैसे ए के नीचे अलिफ होता है, बी के नीचे बे होता है, पी के नीचे पे होता है। तो ये आपको सारी चीज़ें, ये इसके बाद ये छोटी सी लाइन लिखने के बाद भी मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपने फोनेटिक keyboard को देख लेना है। सो अभी ये मैं एक सैम्पल लाइन लिख रहा हूँ जो कि आपको नज़र भी आ रही है। इसका मैं फॉन्ट साइज बड़ा कर देता हूँ ताकि आप लोगों को जो है वो आ, सही से नज़र आए कि मैंने ये क्या लिखा है। सो स्टूडेंट्स, इसको मैंने सेलेक्ट किया और अब ये देखिए मैं इसका फॉन्ट साइज बड़ा कर रहा हूँ। हमने आज उर्दू में लिखना सीखा है। अब देखें इसके लिए लोग जो है inpage software डाउनलोड कर लेते हैं, इसकी हालांकि ज़रूरत ही नहीं है, Microsoft Word more powerful tool है। तो ये देखिए मैंने आपके सामने इसका फॉन्ट भी बड़ा कर लिया। मुख्तलिफ स्टाइल्स में भी इसको लेके जा सकते हैं आप लोग। देखें फॉन्ट स्टाइल्स काफ़ी हैं, अगर आपको इसके अलावा भी फॉन्ट की ज़रूरत है आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं फॉन्ट्स को, ठीक है। जैसे अलवी नस्तलीक होता है, नूरी नस्तलीक होता है, बहुत सारे फॉन्ट्स होते हैं जो कि उर्दू को सपोर्ट करते हैं। सो <clears throat> ये प्रोसेस हो गया आपका आ, इसको keyboard को ऐड करके लिखने का। अब जो अगली चीज़ है जो कि आप लोगों के समझने के लिए है कि किस तरीके से आप लोग आ, उसको लिखना सीख सकते हैं, सॉरी आपको कैसे पता चलेगा कि किस बटन से कौन सा हर्फ आएगा उर्दू का। सो आपने गूगल पे जाना है, जाके सर्च करना है इंग्लिश उर्दू फोनेटिक keyboard, ठीक है। आप ये सर्च करेंगे आपको पता चल जाएगा किस बटन के साथ कौन सा जो कीवर्ड है वो आ, कौन सा वर्ड आएगा, कौन सा लफ्ज आएगा। इमेजेस पे जाइएगा तो यहाँ पे आपको काफी ज्यादा मिलेंगे। तो यहाँ पे ना सिर्फ आपको एक, एक है कि आप जैसे ए दबाते हैं तो उससे क्या आता है, अगर आप शिफ्ट और ए दबाएंगे तो अली मद्दा आ जाता है। तो इस तरह आपने दोनों कॉम्बिनेशन देख लेने हैं। Thank you so much.